चलिए बात करते हैं सीरिल सुहागन की भई अभी तक तो बिंदिया के बड़े अच्छे दिन चल रहे थे मतलब इनका राज चल रहा था लेकिन अब आया है उन पहाड के नीचे क्या है ना कि इनोंने गलती कर दी अम्मा जी से बच सलूकी कर दी थी फिर क्रिश का मा था सरका और उसने भी सुना दी सजा हिक्या किसी को उसकी गलती की सजा इस तरीके से मिलनी चाहिए जैसा कि इस वक्त क्रिश्न दे रहा है बिंदिया को अब बिंदिया जो कर रही है उसके पीछे एक मकसद है उसके मकसद को कोई समझने की कोशिश तो नहीं कर रहा है और उस पर बिंदिया का हर काम सबको गलत लग रहा है अब बिंदिया ने अम्मा के साथ कुछ ठीक नहीं किया इसी को लेकर क्रिशने बिंदिया को सजा सना दी है कि अब तुमें भी ये करना पड़ेगा जो मैं चाहूंगा लाल मिर्ची जैसे तुमने हमसे कुटवाई थी ठीक वैसे ही अब ये मिर्ची तुम्हें खानी पड़ेगी वजय ये थी कि बिंदिया ने अम्मा को धक्का मारके उनका सर फोड़ दिया तो इस बात पर बात हुई तो उसने बहुत बत्तमीजी की अम्मा ने उसे थपड़ भी मारा और फिर उसने पाहल को थपड़ मार दिया और वो चली गई वहाँ से जब मैं उसके पिछे जा रहा हो वह तो बाव जी रोक लेते हैं, मतलब पापा रोक लेते हैं कि नहीं रहने दो, फिर अगले दिन फिर देखता हूँ कि वो लेप लगा करके गई है और वो फिर ये सब क्यों कर रही है तो फिर उसको पगड़के लेकर क्या आता हूँ कि तुमने यह जो अम्मा को धक्का मा हिब बिन्दिया के हाथ पैर बांदिये गए हैं और जबरन उसके मुझ मिर्ची धके ली जा रही है घर वालो को भी यह देखकर अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन पायल और भावी तो खुश रही है हिब बिन्दिया का तो रोरो कर बुरा हाल हो गया है क्योंकि ये दर्द बहुत ज्यादा है गिल्ट बहुत ज्यादा है इस बात का कि ये कैसे कर दिया मैंने तो फिर मैं अपने कमरे में जाता हूँ बैठता हूँ और फिर उसको तो दो चार मिर्ची खिलाई है और अपने कमरे में जा करके मैं कम से कम एक दो प्लेट मिर्च खाता हूँ गुस्से में अब ये बदले की भावना का खेल न जाने कब तक चलेगा ये किसी न किसी को इसका अंतितो करना होगा लेकिन बात भी ये है कि हार जीत का फैसला तो हुआ नहीं है तो इतने आसानी से कैसे कोई हार मानेगा हिम बुंबई से कैमरमेन सुजीत मिश्रा के साथ एबीपी निउस रिपोर्ट एबीपी निउस आपको रखे आगे